Aam Aadmi Party के 11 साल खुशी के मौके पर क्यों भावुक हो गए केजरीवाल, बताएंगे आपको। नमस्कार, आप देख रहे हैं TV9 delhi ncr और मैं हूं तनीषा साहनी। Aam Aadmi Party के आज 11 साल पूरे हो गए हैं। इसी मौके पर जहां आपके राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने कार्यकर्ताओं को पार्टी के स्थापना दिवस की शुभकामनाएं दी, तो वहीं केंद्र सरकार और bjp पर जमकर हमला भी बोला। केजरीवाल ने कहा कि देश के इतिहास में पिछले 11 सालों में Aam Aadmi Party को सबसे ज्यादा टारगेट किया गया। इन्होंने 250 से ज्यादा फर्जी केस कर देश की सभी एजेंसियों को हमारे पीछे छोड़ दिया, लेकिन इन्हें एक भी सबूत नहीं मिला। यही हमारी ईमानदारी का सर्टिफिकेट है।
पिछले 11 सालों में जितना Aam Aadmi Party को टारगेट किया गया है, भारत के इतिहास में किसी और राजनीतिक पार्टी को इतना टारगेट नहीं किया गया। पिछले 11 साल में इन्होंने हम पे 250 से ज्यादा फर्जी केस किए हैं। ED, CBI, IT, Delhi police, न जाने कोई एजेंसी नहीं छोड़ी। देश की सभी एजेंसियों को Aam Aadmi Party के पीछे छोड़ दिया इन्होंने, लेकिन आज तक इन्हें एक भी कोई भी सबूत नहीं मिला, एक पैसे की गल हेरा फेरी नहीं मिली, एक पैसे की रिकवरी नहीं हुई। हमारी ईमानदारी का सबसे बड़ा सर्टिफिकेट यही है।
Aam Aadmi Party के स्थापना दिवस पर Arvind Kejriwal जेल में बंद अपने नेताओं को याद कर भावुक भी हो गए। केजरीवाल ने कहा कि ये पार्टी का पहला स्थापना दिवस है जब हमारे साथ manish sisodia, satyendar jain, sanjay singh, विजय नायर नहीं हैं। इन सबको फर्जी केस में जेल में डाल दिया गया।
आज मेरा मन थोड़ा भारी है। ये पहला स्थापना दिवस है जब हमारे साथ manish sisodia जी नहीं है, satyendar jain जी नहीं है, sanjay singh, विजय नायर हमारे साथ नहीं है। उन लोगों को फर्जी केस में जेल में डाल दिया गया है। भाजपा वालों को दूसरी पार्टियों के नेताओं पे फर्जी केस करके झुकाना आता है, लेकिन Aam Aadmi Party को झुकाना नहीं आता। ये हम सबके लिए गर्व की बात है कि आज तक हमारा एक भी एमएलए या एक भी नेता ना बिका ना टूटा। इनके परिवार भी नहीं टूटे, उन्होंने भी, उनके परिवारों ने भी साथ दिया। बहुत कोशिश की उन्होंने हमारे नेताओं को झुकाने की, लेकिन हमारे एक भी नेता को तोड़ नहीं पाए। हमारे नेताओं के पास भी बड़े-बड़े लोग आए, बोले modi जी से मिल जाओ, समझौता कर लो, हम मध्यस्थता करवा देंगे, लेकिन हमारा एक भी नेता नहीं झुका। हमें गर्व है हमारे नेताओं पे।
आपको बता दें कि साल 2012 में अन्ना आंदोलन से निकली Aam Aadmi Party आज देश की राष्ट्रीय पार्टी है। इस वक्त दिल्ली के अलावा पंजाब में आपकी सरकार है। आपको ये वीडियो कैसा लगा comment बॉक्स में जरूर बताएं। शुक्रिया।